तो विजय शर्मा, ट्रेंड जिस तरह से मेरे सहयोगी बता रहे हैं, एंटी इनकम्बेंसी और जातीय फैक्टर, क्या इन दोनों ही मामलों में आज BJP थोड़ा पीछे खिसकती नजर आ रही है? जो बढ़त वो पिछले 10-5 दिन में लेती नजर आई थी, वो एकजुटता तो वो दिख गई मंच पर, प्लस वो तमाम मुद्दे, किसान, जवान, पहलवान, उन मुद्दों में भी लगातार वो भी Congress के पक्ष में ही नजर आ रहे हैं। तस्वीर क्या नजर आ रही है, कैसे आंक रही है BJP इस वक्त मौजूदा स्थिति में अपने आप को?
पूजा जी, ये Congress पार्टी जो है सारे हथकंडे अपना रही है। आप मुझे बताइए, जब राज्य के चुनाव होते हैं तो कौन सा संविधान बदल सकता है राज्य? संविधान तो केंद्र को बदलने का है। तो ऋषिकेश जी को मैं जरा करेक्ट कर दूं, ये रटी रटाई बातें Congress पार्टी कर रही है, BJP नहीं कर रही। BJP तो जो बातें मुद्दे हैं, जो जमीन की बातें हैं, वो कर रही है। और मैं आपको बात बता दूं, आप मुझे बताइए, kumari selja जी बरवाला मीटिंग में क्यों नहीं गई? वो राहुल जी के आदेश पर लगा लो, उनकी निवेदन पर लगा लो, वो रस्म अदायगी करने गई थी, उसके बाद में उनको धुतकार दिया गया। और सारी रैलियों में आपके टीवी चैनल पे भी बार बार दिखाया जा रहा है कि दीपेंद्र हुड्डा और सारे जितने भी उम्मीदवार हैं, सारे कह रहे हैं हम भूपेंद्र हुड्डा के नेतृत्व में भूपेंद्र हुड्डा चीफ मिनिस्टर बनेंगे। तो इन्होंने सोनिया गांधी को नकार दिया, Rahul Gandhi को नकार दिया, सारी पार्टी को नकार दिया। ये भूपेंद्र सिंह हुड्डा की Congress पार्टी है जो इलेक्शन लड़ रही है। तो अब आप मुझे बताइए, ये पांच इनकी Congress पार्टी बन गई, एक सोनिया जी की है जिनके बीच में छोड़ के चले आते हैं भूपेंद्र सिंह हुड्डा। आज वो इतने बड़े नेता हो गए कि सोनिया गांधी के मीटिंग के दौरान ही बीच में चले आए। वो Rahul Gandhi जी कहते हैं हम आम आदमी पार्टी के साथ समझौता करेंगे, वो मना कर देते हैं, उनकी चल जाती है। वो शैलजा जी को घर बैठा देते हैं, फिर उनकी चल जाती है। शैलजा वो अपना रणदीप
अरे तो अब अब कल की तस, अब अब कल की तस्वीर पे आ जाइए ना। आप थे ना एक मंच पर, एक दाएं एक बाएं, दिखा दिया, दे दिया एक मैसेज, हो गया सब ठीक ठाक।
हाँ कहाँ कहाँ बाएं थे, कहाँ बाएं थे पूजा जी?
आप देखिए ना, आपकी तो साढ़े नौ साल के मुख्यमंत्री वो तो पोस्टर से भी गायब है इस बार।
कहाँ उदय भान जी कहाँ थे हमारे, जिसको आ, जिनको आप कह रहे हो पोस्टर से?
चले मैं आ रही एक बार ऋषिकेश बीच में कुछ कहना चाह रहे। ऋषिकेश हाँ बोलिए।
नहीं, मैं पूजा जी मैं उनको करेक्ट कर दूं।
हाँ।
दरअसल संविधान बचाना ये सब लोग जानते हैं कि राज्य का मसला नहीं है, लेकिन वहां से जो नाराजगी का दौर शुरू हुआ दलितों में, जो पाँच किलो अनाज के लाभार्थी वर्ग थे, जो भारतीय जनता पार्टी को पूरे देश में वोट कर रहे थे अलग अलग राज्यों में, इसीलिए बीस से ज़्यादा राज्यों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। लेकिन चार महीने पहले से जो ट्रेंड चला वोटिंग का, उसमें कोई बड़ा ज़्यादा बदलाव नहीं है।
हम्म।
वो नाराजगी एंटी इनकम्बेंसी के तौर पर बढ़ रही है और इसीलिए उनसे गुजारिश है कि जब वो जो उनका सबसे बड़ा गढ़ है एन एच फोर्टी फोर, जो आ, सोनीपत से शुरू होता है, जिन इलाकों में मैं आंकड़ा दे रहा हूं कि सत्ताईस विधानसभा की सीटें, उसमें सत्रह से ज़्यादा BJP के पास थी उन्नीस में, उन इलाकों में उनकी जो निजी रिपोर्ट होगी, इंटरनल रिपोर्ट है, वो उसमें चेक करें और खास करके जो आठ या नौ फीसदी जो इक्कीस परसेंट का दलित वोट बैंक का चंक है, उनमें से वो वोटर किस तरफ है।
हाँ।
अभी भी जब वो ग्राउंड पर उनके नेता घूम रहे होंगे, तो मैं ये कह रहा हूँ, तो वो नाराज़गी का जो दौर है वो बदस्तूर अभी भी जारी है, वो बढ़ता जा रहा है। पहले संविधान बचाने का मामला था, अब एंटी इनकम्बेंसी का मामला है।
हम्म हम्म
इसीलिए बिना खर्ची और बिना पर्ची की बात वो कर रही है और ग्राउंड पर सबसे ज़्यादा चर्चा है, यानी कि बगैर सिफारिश के और बगैर कोई रिश्वत के अगर नौकरी मिली है तो कुछ इलाकों में BJP का मजबूत पॉइंट रहा है, लेकिन एंटी इनकम्बेंसी इतनी ज़्यादा है, इसीलिए BJP अभी लड़ाई में दिख रही है दो दलों के बीच में। नहीं तो इनेलो और jjp की चर्चा हरियाणा के विधानसभा चुनाव में नहीं हो रही है। जो भी लोग घूम रहे होंगे, हमारे साथ पत्रकार या पॉलिटिकल पंडित या कोई जो सामाजिक संस्थान के लोग होंगे या जो उनके नेता हैं, तो इसीलिए चुनाव जातीय अस्मिता पर हो रही है और यही उनके लिए सबसे बड़ी चुनौती है।
हम्म
मैं ये बात उनको बता रहा हूँ, तो विधान, जो संविधान बदलना है वो राज्य का मसला, ये सब लोग जानते हैं।
ठीक है, ठीक है,
तो मैं ये मुद्दा है जिनको पार्टियों को सोचना चाहिए। चुनाव हम लोग तो लड़ते नहीं हैं, हम लोग तो ग्राउंड रिपोर्ट बताते हैं, उनको ज़मीनी हकीकत बताते हैं कि ये स्थिति होगी और आठ अक्टूबर को उस पर मुहर भी लगेगी जब नतीजे आएंगे।
बिल्कुल। तो समझे विजय जी, जो ट्रेंड चला ना वो अभी भी जारी है, वो नाराजगी अभी भी देखने को मिल रही है। तो ग्राउंड जीरो से अगर आपको ये रिपोर्ट दी जा रही है तो that can be beneficial for you ना, तो उसका फायदा आप उठाइए।
पूजा जी देखिए, ये सब आकलन है।
दस सेकंड में जवाब दीजिए, फिर गरिमा जी के पास। हाँ
जी जी देखिए, मुझे थोड़ा सा समय, क्योंकि सारे प्रवक्ता जो है जितने बोलते हैं वो BJP के खिलाफ बोलते हैं, सारे सबका मुकाबला BJP से है, तो मुझे सबकी बातों का
नहीं, अब यहाँ पे तो NDA इंडिया वाला मामला है नहीं ना, तो अब तो ऐसे बोलिए मत।
ले-, लेकिन, लेकिन मुकाबला सबका BJP से है, मैं ये कह रहा हूं।
हाँ
मैंने ये नहीं कहा इंडिया गठबंधन का है, मैं कहता हूं मुकाबला सबका BJP से है। और ऋषिकेश जी ने भी माना कि हम टक्कर में है और टक्कर हमारी चल रही है।
हाँ हाँ, तो एक्सेप्ट एक्सेप्ट that challenge. हाँ
तो अब मैं बताना चाहता हूं, देखिए आपने आपके चैनल पे कई बार कहा था कि किसान जवान पहलवान, आप मुझे बताइए मात्र दो सौ सड़सठ रुपए में यूरिया का बैग हम दे रहे हैं, नहीं दे रहे? विश्व का एक देश बता दीजिए इतने सस्ते में कोई यूरिया दे रहा है। चौबीस फसलों पे एकमात्र राज्य हमारा है जो हम, अ, चौबीस फसलों पे एमएसपी दे रहे हैं।
ठीक है,
दूसरा मैं बता देता हूं, इनके टाइम में जब पूजा जी रात को घर में नहीं सोया जाता है, सर्दी लगती है दिसंबर जनवरी में, तब ये बिजली कुछ घंटों के लिए देते थे Congress पार्टी। आज हम दिन में बिजली उपलब्ध करा रहे हैं अपने किसान भाइयों को ट्यूबवेल के लिए।
चलिए गरिमा जी जवाब दीजिए, ये ये लड़ाई नहीं नहीं, और भी मेहमानों को मैंने वक्त देना है ना।
अच्छा सुनिए सुनिए, मैं थोड़ा सा दो मिनट का दस, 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 दस पैसे में, दस पैसे यूनिट में हम किसानों को बिजली उपलब्ध करा रहे हैं।
ठीक है ठीक है,
ये हमारी उपलब्धि है। और ये किसानों की जमीन हड़पते थे, ये मुद्दे जाएंगे नहीं।
चलिए अब सवाल का जवाब तो ले लीजिए ना, इतने सवाल खड़े कर रहे हैं तो।